चलिए दोस्तों, हम पढ़ रहे हैं यहाँ पे पावर पॉइंट, और पावर पॉइंट में हमने होम टैब, इंसर्ट टैब, इसके अलावा डिज़ाइन टैब, ट्रांजिशन, एनिमेशन, ये सारी चीज़ें देख ली। हालांकि मैं एक बार आपको ट्रांजिशन और एनिमेशन फिर से दिखा देता हूँ। बाकी बची बात किसकी, स्लाइड शो की। तो स्लाइड शो में फ्रॉम बिगिनिंग का मतलब भी पता हो गया आपको कि यानी कि शुरू से रन कराना, या शुरू से स्लाइड शो कराना। और करंट स्लाइड का मतलब होता है, जैसे मान लो आप तीसरी स्लाइड में हैं तो तीसरी स्लाइड से आपको जो है स्लाइड शो कराना है, तो आप करंट स्लाइड ऑप्शन का उपयोग कर सकते हैं। दूसरा नेक्स्ट मैंने बताया था आपको कस्टम स्लाइड शो। तो कस्टम का मतलब हो जाता है कि आप अपनी मर्जी से, मान लो आपके पास कितनी स्लाइड है, नौ, और नौ स्लाइड में से आप चाहते हो कि पाँच ही स्लाइड आपको रन करना है, तो एक तो शो पहले से बना है, हम फिर से बना लेते हैं। न्यू जाएंगे और यहाँ पे आपको मर्जी से मान लो आपको पहला, दूसरा, तीसरा और ये चौथा, चार स्लाइड को आपको क्या करना है, शो कराना है। तो आपको चार को ऐड कर लिए और उसके बाद ओके कर लिए। यहाँ देखिए सेकंड स्लाइड शो बन गया और आपको करना है रन। जैसे आप इसको रन करोगे तो देखिए यहाँ पे आपको एक स्लाइड रन हो गई, दूसरी स्लाइड रन हो गई, तीसरी हो गई, चौथी हो गई, और चौथे के बाद जैसे हम क्लिक करेंगे देखिए स्लाइड शो एंड हो गया। तो ऐसे राइट क्लिक करके भी आप कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे एनिमेशन ट्रांजिशंस की बात करते हैं फिर से। तो ट्रांजिशंस में आपको देखने को मिलेगा विभिन्न प्रकार के जो ट्रांजिशंस है, जैसे आप देखोगे यहाँ पे तो आपको बहुत सारे ट्रांजिशन यहाँ देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ कोई भी ट्रांजिशन जो आपको पसंद है वो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हो। जैसे मान लो मैं यहाँ पे स्प्लिट, ये देखिए इस प्रकार से स्लाइड आएगी। अभी इस जो ट्रांजिशन है वो एक ही स्लाइड में आया, कैसे पता चला? यहाँ पे देखिए आप वन के नीचे स्टार लगा रहा, बाकी के नीचे किसी में भी स्टार नहीं लग रहा। दूसरी चीज़ यहाँ आप देखोगे तो इसके कुछ जो जो ऑप्शन है, सेटिंग है, वो दिख रही है। तो जो जो स्लाइड है वो क्या होना चाहिए, माउस क्लिक पे आना चाहिए नेक्स्ट स्लाइड, तो आप माउस क्लिक कर दीजिए। अगर स्लाइड आपको बदलना है किस पे, टाइमिंग पे, तो आफ्टर करके आप यहाँ पे टाइमिंग सेट कर सकते हैं। मान लो दो सेकंड पे के बाद जो है वो क्या हो जाए, दूसरी स्लाइड आ जाए, तो इसके लिए आप यहाँ पे आफ्टर सेलेक्ट करके दो सेकंड कर देंगे और अप्लाई टू ऑल कर देंगे, तब आपका जो स्लाइड है वो ऑटोमेटिक बदलेगा। तो ये आप करके देख लेना। दूसरी हम यहाँ माउस क्लिक कर देते हैं, जो आपको यहाँ पे क्या दिख रहा है, ये स्प्लिट, तो स्प्लिट आपने दिए एक में, अगर आप सब में चाहते हैं तो आप कर दो अप्लाई टू ऑल इस प्रकार से, या फिर आप जो है इस प्रकार देखिए ये जो है इस प्रकार से स्लाइड आना चाहिए, या फिर जो है हाँ, चलिए ये भी ठीक है, रैंडम बार भी कर सकते हैं, वाइप भी कर सकते हैं, ठीक है, इस प्रकार से आना चाहिए, कवर फ्लैश टाइप की इफेक्ट भी कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ देखोगे तो आपको देखिए ये जो है देखिए इस प्रकार से स्लाइड आएगी, ये देखिए, ठीक है, ऐसे आपकी स्लाइड आएगी। तो कोई भी इफेक्ट आप ऐसे देखिए कर्टन वाला कर सकते हैं, ड्रैप वाला कर सकते हैं, ये मैं करके अप्लाई टू ऑल कर देता हूँ। अब ध्यान से देखिए एक दो तीन चार में आपको स्टार लगा रहा, क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमने जो है सभी में स्लाइड जो ट्रांजिशन है वो दे चुके हैं।
अब हम सीधे इसको रन कराते हैं, स्लाइड शो में चलते हैं, फ्रॉम बिगिनिंग से रन कराते हैं। तो देखिए एक स्लाइड आ गई, दूसरा क्लिक करेंगे दूसरी स्लाइड आ गई। देखिए अभी जो है इन पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट में आपको एनिमेशन नहीं मिल रहा, क्यों? क्योंकि इसमें हमने सिर्फ ट्रांजिशन दिए हैं और ट्रांजिशंस किस में दिया जाता है, स्लाइड में। देखिए इस प्रकार से हमने रन करे और यहाँ पे हमने जो है देखिए नेक्स्ट स्लाइड आ गई, फिर नेक्स्ट आ गई। तो ऐसे आपकी जो स्लाइड है वो रन होते जा रही है। हम करते हैं एंड शो, और एंड शो करने के बाद मैं आपको बताता हूँ एनिमेशन। तो देखिए ये fundamental of computer and IT जो आपका सब्जेक्ट है, पहला ये हेडिंग दिख रही है, दूसरा आपको यहाँ पे कुछ जो यूट्यूब चैनल के नाम दिख रहा है, और तीसरा यहाँ पे आपको दिख रहा है एक पिक्चर। तो हम सबको एनिमेट करके लाना चाहते हैं। तो ट्रांजिशंस का मतलब कंप्लीट स्लाइड में देना, उसके लिए स्लाइड सेलेक्ट होना चाहिए, परंतु एनिमेशन का मतलब एक एक ऑब्जेक्ट में, जैसे मान लो एक टेक्स्ट बॉक्स ये हो गया, एक टेक्स्ट बॉक्स ये हो गया, एक ये हो गया है पिक्चर। तो तीन चीज़ें यहाँ पे, तीनों को अलग अलग सेलेक्ट करेंगे। जैसे मान लो इसको सेलेक्ट करें और यहाँ से आप जो है देखिए इस प्रकार से आना चाहिए, देखिए शेप बनना चाहिए, तो कोई भी आप इफेक्ट दे सकते हैं। जैसे मान लो इसमें हमने दे दिए, अब इन दोनों को सेलेक्ट करके हम जो है कंप्लीट रूप से दोनों को एक एनिमेशन दे देते हैं यही वाला, ठीक है, इस प्रकार आना चाहिए और ये जो है इस प्रकार आना चाहिए। तो देखिए जब हम इसको प्रीव्यू करेंगे, प्रीव्यू कर लो या फिर स्लाइड शो कर लो, यहाँ से हम करेंगे और देखिए यहाँ पे आपकी स्लाइड एनिमे स्लाइड जो ट्रांजिशन है वो हो गया। दूसरा आपको जो है यहाँ पे जो पहला टेक्स्ट बॉक्स में एनिमेशन दिए थे वो भी आ गया, तीसरा यहाँ पे दिए थे और चौथा यहाँ पे दिए थे। इस प्रकार एनिमेट होकर आएगा। पर यदि हम चाहते हैं कि एक ही जो पिक्चर है उसमें आपको एक से अधिक एनिमेशन देना है तो उसके लिए क्या करेंगे, उसके लिए देखिए एनिमेशन में ही जाना है। पहला एनिमेशन तो आपने दे दिए, अब नेक्स्ट जो एनिमेशन देना है उसके लिए देखिए यहाँ साइड में ही ऐड एनिमेशन करके एक क्या दिख रहा है, एक है बटन दिख रही है, इस पर आपको जाना है और यहाँ पे आपको पहला तो दे दिया आपने, पहला कौन सा दिया है, वाइप वाला, देखिए यहाँ पे वाइप। नेक्स्ट आपको देना है जो नेक्स्ट एनिमेशन है, जैसे मान लो आपको लाइटन करना, डार्कन करना, जैसे भी करना, ग्रो एंड सिंक करना, देखिए इस प्रकार से आपका ग्रो एंड सिंक होगा, ठीक है। दूसरा देखिए यहाँ तीसरा और चौथा जो एनिमेशन है वो जुड़ गया। पहला कहाँ जोड़ा था, ये फंडामेंटल में, दूसरा यहाँ जोड़ा देखिए इसमें, और तीसरा यहाँ और चौथा इसी में जुड़ गया। फिर से एनिमेशन में जाएंगे, ऐड एनिमेशन में, और नीचे देखिए एग्जिट, यानी कि जाएगा कैसे, तो जाएगा जो है ये देखिए फ्लो फ्लाई आउट करके जाएगा इस प्रकार से, ठीक है। तो चलिए अब रन करके देखते हैं। रन करके देखोगे देखिए ये ट्रांजिशंस रन हुआ, फिर एनिमेशन रन हुआ, दूसरा एनिमेशन, तीसरा एनिमेशन रन हुआ। देखिए चौथा इसी में अप्लाई हुआ था और चौथा अप्लाई हुआ तो उसके बाद देखिए नीचे चला गया, तो ये एग्जिट हो गया। तो इस प्रकार से हमने एनिमेशन भी यहाँ पे देख लिए। तो एनिमेशन आपको समझ में आया होगा। जब आपको एक से अधिक एनिमेशन देना है तो आप क्या करोगे, ऐड एनिमेशन में जाओगे। नया सा करके दिखाता हूँ। जैसे ये जो ये वाला जो पिक्चर है या फिर ये वाली पिक्चर है, इन दोनों में से किसी में भी देते हैं। इस पर चलते हैं, ऐड एनिमेशन में जाते हैं। आपको दे देना क्या, जैसे मान लो आपने व्हील करके दिए तो देखिए व्हील करके आया, ठीक है। फिर से ऐड एनिमेशन में गए तो नेक्स्ट जो एनिमेशन है वो आप दे सकते हैं यहाँ पे लाइटन, ठीक है। लाइटन में ज़्यादा इफेक्ट नहीं आया है, आप लाइटन को क्या कर सकते हैं, इसको ही, इसको सेलेक्ट करके डिलीट कर दो और यहाँ फिर से सेलेक्ट करके ऐड एनिमेशन में जाना है और यहाँ पे करना है आपको, ये देखिए इस प्रकार से। ये भी काम मतलब थोड़ा अच्छा सा दिख नहीं रहा है, इस पर सेलेक्ट करें और यहाँ पे आपको कर लेना क्या, ट्रांसपेरेंसी। देखिए ये थोड़ा सा लाइट हुआ है। फिर से ऐड एनिमेशन में गए, एग्जिट में आपको जो है बाउंस होकर चला जाए, ये देखिए, ठीक है। चलिए अब इसका प्रीव्यू देखते हैं। प्रीव्यू देख लो, देखिए पहला इफेक्ट रन हुआ, दूसरा रन हुआ, ठीक है, दूसरा रन होने के बाद तीसरा भी वहाँ पे काम कर लिया। तो एक से अधिक एनिमेशन आप दे देना, ठीक है। इसके साथ ही आप जो है स्लाइड शो में हमने देख लिए, स्लाइड शो में एक ऑप्शन और था जो मैंने बता दिया हूँ, हाइड स्लाइड। तो हाइड जैसे करेंगे देखिए यहाँ पे स्लाइड हाइड हो चुकी है, जब रन करेंगे तो ये दिखाई नहीं देगी। फिर से हाइड कर दो तो राइट क्लिक करके भी हाइड स्लाइड ऑप्शन आ जाता है। यहाँ बहुत सारे ऑप्शन जैसे लेआउट बदलना, लेआउट बदल सकते जो मैंने बता चुका हूँ, न्यू स्लाइड है, डुप्लीकेट है, डिलीट है, ठीक है। इसके अलावा एक चीज़ और आप देख लीजिए यहाँ पर बहुत काम की है, आपको यहाँ पे जो है बहुत सारी स्लाइड दिख रही है। हम इन स्लाइड में अगर मान लो 20-25 स्लाइड हो गई है तो उनमें हम सेक्शन बना सकते हैं, यानी कि कैटेगरी वाइज हम जो है स्लाइड को बांट सकते हैं, उसी को बोलते हैं सेक्शन। तो यहाँ राइट क्लिक करेंगे, देखिए एक ऑप्शन आ रहा है ऐड सेक्शन। जैसे हम ऐड सेक्शन पर क्लिक करेंगे देखिए यहाँ पे रीनेम करके आ रहा है और रीनेम में आप जाओगे तो यहाँ सेक्शन का नाम रख लेते हैं, ऐसे मान लीजिए सेकेंड रख देते हैं। अब इससे फ़ायदा क्या होगा, देखिए ऊपर जब जाकर देखोगे तो एक डिफ़ॉल्ट सेक्शन बन गया, उस पर एक आ गई है कॉलेप्स की बटन, देखिए तीन स्लाइड हो गई, इस पर भी कॉलेप्स की बटन आ गई छः स्लाइड। तो ऐसे आप कॉलेप्स करके किसी भी सेक्शन पर बार बार ऐसे मूव कर सकते हैं आसानी से। परंतु यदि सेक्शन नहीं बनाते हैं तो स्लाइड में जाना थोड़ा सा देर से, मतलब लंबी प्रोसेस हो सकती है। तो ये चीज़ आप देख सकते हैं यहाँ पे। इस सेक्शन को आप हटा भी सकते हैं, रिमूव सेक्शन, या फिर सेक्शन के साथ में स्लाइड भी हटाना है। जैसे मान लो छः स्लाइड है, छः को छः हटाना तो आप सेक्शन के साथ स्लाइड हटा सकते हैं, या सिर्फ सभी सेक्शन को हटाना तो वो कर सकते हैं। वो ऊपर ले जा सकते हैं या नीचे ले जा सकते हैं, मतलब ये डिफ़ॉल्ट के ऊपर ले जाना है या नीचे लाना। कॉलेप्स और एक्सपेंड तो हमने देख लिए। तो यहाँ पे आपको ये चीज़ें देखने को मिलेगी। चलिए एक चीज़ और दिखाता हूँ आपको। होम टैब में हमने जब देखे थे न्यू स्लाइड लेआउट चेंज करना, तो एक बटन और थी रीसेट करना। जैसे मान लो आप इसको बिगाड़ देते हो, देखिए ये बिगाड़ दिए, तो आप रीसेट करोगे, देखिए आपका जो पिक्चर है सारी चीज़ जो प्री डिफाइंड फॉर्मेट है उस हिसाब से आपकी सेट हो जाएगी। तो इस प्रकार से आप जो है इसमें काम कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको देखने को मिलती है रीसेट के अंतर्गत। अब हम बात करेंगे काम की चीज़। यहाँ पर देखिए व्यू में जब जाओगे तो आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे मास्टर व्यू। व्यू तो हमने देख लिया प्रेजेंटेशन व्यू, जिसमें हमने पांच व्यू देखे थे। तो यहाँ पे हम देखेंगे स्लाइड मास्टर, हैंडआउट्स मास्टर और नोट्स मास्टर। स्लाइड मास्टर क्या होता है, जब हम नई स्लाइड लेकर आते हैं, देखिए यहाँ पे टाइटल कैसा होना चाहिए। जैसे मान लीजिए हमने लिख दिए यहाँ पे फंडामेंटल्स ऑफ कंप्यूटर, किस प्रकार टाइटल आ रहा है, ये टाइटल आ रहा है आपका ब्लू कलर में आ रहा है, हेडिंग किस प्रकार है, कौन से फॉन्ट है। यहाँ देखिए आपको लिखना पड़ेगा, जैसे मान लीजिए हार्डवेयर लिखे और यहाँ पे अपने लिख दिए माउस। अब दोनों चीज़ें देखिए, हार्डवेयर का कलर अलग आ रहा है, माउस का कलर अलग, दोनों में बुलेट्स की जो पोजीशन है वो भी अलग आ रही है। साथ ही ये जो लोगो है ऑलरेडी इसमें आ रहा है और नीचे आपको जो सब्सक्राइब बटन है वो भी आपकी ऑटोमेटिक आ रही है। क्यों आ रही है? क्योंकि हमने इसमें जो सारे काम किए हैं वो किए हैं स्लाइड मास्टर में। तो स्लाइड मास्टर का काम ऐसे समझ लीजिए, जिस प्रकार हमने हेडर एंड फुटर पढ़े थे, जिस प्रकार हमने जो है वाटर मार्क पढ़े थे, ठीक है, तो वो ऑलरेडी क्या था, एक पेज में देते थे, हर पेज में आता था। उसी प्रकार यहाँ पे होता है मास्टर व्यू। तो मास्टर व्यू में आपको देखने को मिलता है स्लाइड मास्टर, जो सबसे इंपॉर्टेंट है, बाकी चीज़ें तो नॉर्मल है। तो हम यहाँ पे जो भी सेटिंग करना है तो इस पर स्लाइड पर जो है क्लिक करें और जाना कहाँ पे, व्यू टैब में स्लाइड मास्टर पर क्लिक करना है और आपको देखिए ये जो है मास्टर व्यू खुलकर आ गया। मास्टर व्यू में आप देखिए लोगों को मान लीजिए सेंटर पे जमाना है, ये देखिए, ये देखिए लोगों को सेंटर पे जमा दीजिए। और ये जो लोगो है इसका कलर हमको क्या करना है, थोड़ा सा लाइट करना है। अभी लोगो लाए कैसे है, तो लाना कैसे है, इंसर्ट में आप पिक्चर से ला सकते हैं। तो इसका कलर हमको लाइट कैसे करना है, अब देखिए पिक्चर फॉर्मेट वाला बॉक्स दिख गया, यहाँ पे आपको ट्रांसपेरेंसी दिखता होगा। ट्रांसपेरेंसी में आप जाओगे, देखिए यहाँ पे ये जो है आपको लोगो ट्रांसपेरेंट जितना भी रखना वो आप रख सकते हैं, या फिर यहीं कलर में भी आपको देखिए ट्रांसपेरेंट नाम का एक ऑप्शन यहाँ पे बॉक्स आउट करके दिया है, इस पर आप क्लिक कर सकते हैं। जैसे मान लो ये क्लिक कर दिया, उसके बाद ये हेडिंग का कलर अभी ब्लू आ रहा है, तो ब्लू के बदले में हम करना चाहते हैं यहाँ पे ग्रीन, मतलब इसका कलर क्या हो जाए ग्रीन। साथ ही इसके फॉन्ट आप बदलना चाहते हैं फॉन्ट बदल सकते हैं। ये जो हेडिंग का कलर है, थर्ड हेडिंग का कलर है, ये भी आप बदल सकते हैं। तो मान लो मैं यहाँ पे इसका कलर बदल देता हूँ, चलिए मैं इसका कलर कर देता हूँ ये वाला, और ये वाले का कलर मैं थोड़ा सा चेंज करके ये पर्पल कर देता हूँ, ठीक है, और इसका कलर नॉर्मल रहने देते। साथ ही ये जो नीचे दिया है ये वाला जो सब्सक्राइब वाला, इसका भी हम कुछ अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हैं, अगर करना है तो, नहीं करना तो कोई दिक्कत नहीं। चलिए इतना काम हमने करे कहाँ पे, स्लाइड मास्टर में। दिख रहा है आपको, ये देखिए स्लाइड मास्टर यहाँ टैब में। जब भी ये काम हो जाता है तो आपको क्लोज़ करना नहीं भूलना। जैसे आप क्लोज़ करोगे तो आप जो है अपनी जो चाइल्ड मास्टर चाइल्ड स्लाइड है वहाँ पे पहुँच जाओगे, क्योंकि अभी मास्टर स्लाइड में यहाँ पे आपको सिर्फ सेटिंग करना है, यानी कि बेसिक स्ट्रक्चर तैयार करना है, और बहुत सारी चीज़ें होती है। जब हम डिटेल में स्लाइड मास्टर का वीडियो देखेंगे तो वहाँ पे आपको ये चीज़ें देखने को मिल जाएगी। चलिए इसको कर देता हूँ क्लोज़। जैसे आपने क्लोज़ करे, देखिए यहाँ हेडिंग का कलर चेंज हो गया, हार्डवेयर माउस का कलर, आप देखिए माउस के अंतर्गत फिर टैब दबाओगे तो आप देख सकते हैं, देखिए मैंने पर्पल कलर किया था ऑप्टिकल माउस, ठीक है, यहाँ पे आप कर सकते हैं वायरलेस माउस। तो इस प्रकार आप जो है इसमें काम कर सकते हैं।
साथ ही लोगो यहाँ आ रहा था, हमने बीच में सेट किए थे तो ये बीच में आ गया। उसके बाद देखिए न्यू स्लाइड लाओगे, देखिए सभी में वही सेटिंग आपकी अप्लाई हो चुकी है। तो इसका मतलब जब भी आपको कोई काम बार बार करना है तो आपको जाना कहाँ पे है, उस स्लाइड को सिलेक्ट करना है। अभी स्लाइड के लेआउट अलग अलग हो सकते हैं, जैसे मान लो टाइटल स्लाइड हो सकती है, टाइटल और कंटेंट हो सकती है। तो आपको जिस स्लाइड में सेटिंग करना है, यानी कि जिस भी प्रकार की मास्टर स्लाइड में जाना है तो उसको सेलेक्ट करना पहले। जैसे मान लो टाइटल पर जाना है तो टाइटल सेलेक्ट करें, फिर व्यू में जाना है, स्लाइड मास्टर में देखिए टाइटल स्लाइड खुल कर आई है, ठीक है। तो ऐसे आपको ध्यान रखना है। उसके बाद आप अगर टाइटल के अलावा देखिए टाइटल और कंटेंट वाली में जाना चाहते हैं तो व्यू में जाना है, स्लाइड मास्टर में यहाँ आप सेटिंग करोगे। फिर आपको काम करने के बाद क्लोज़ करना नहीं भूलना है, ठीक है। क्लोज़ करना इसलिए क्योंकि आप चाइल्ड स्लाइड में आओगे तभी काम करोगे ना। तो यहाँ आपने देखे क्या मास्टर व्यू सेट करना। मास्टर व्यू में दो चीज़ और होती है, हैंडआउट्स। हैंडआउट्स का मतलब हो जाता है कि जब आप प्रिंट करोगे तो प्रिंट करने के दौरान आपका हेडर कैसा रहेगा, फुटर कैसा रहेगा, आपकी स्लाइड जो है एक पेज में कितनी प्रिंट होगी, दो होगी, चार होगी, वो सेटिंग आप कर सकते हैं। चलिए इसके लिए ज़्यादा लोड नहीं लेना, मतलब प्रिंट आउट निकाल के आप बांटने के लिए जो तैयार करते हैं उसे बोलते हैं हैंडआउट्स। फिर एक और है नोट्स। तो नोट्स मैंने बताया नीचे आप जो नोट्स लिख रहे हैं उसकी सेटिंग कर सकते हो नोट्स मास्टर से। जैसे आप क्लिक करोगे नोट्स की सेटिंग आप करके और क्लोज मास्टर कर सकते हैं। तो ये तो काम हो गया हमारा बेसिक। अब मैं आपको दिखाता हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़। यहाँ पे देखिए व्यू में हमारे सारे काम हो गए, ग्रे करना है, जूम करना है, रूल रूलर दिखाना है, ये सारी चीज़ तो बेसिक है, आपने पहले भी पढ़े हैं। हम चलते हैं यहाँ पे कहाँ पे जो फाइल है, फाइल के अंतर्गत न्यू बनाना आपसे बन गया होगा टेम्पलेट के थ्रू भी, और न्यू भी ब्लैंक ओपन करना भी आपसे बन जाएगा। प्रेजेंटेशन जो सेव करे रिसेंट यहाँ दिख रहा है। अगर आपको कहीं और से ओपन करना तो ऐसे ओपन करके आप सेलेक्ट करोगे और ओपन कर लोगे, ठीक है। तो ये काम भी आप समझ गए। सेव करना मतलब इसको सेव करना, ठीक है, मतलब मेमोरी में स्टोर करना। दोबारा से सेव करने के लिए सेव एस, या फिर आप इसके में किसका उपयोग कर सकते हैं भाई, नाम चेंज करना, लोकेशन चेंज करना, ऐसे कम कर सकते हो। प्रिंट तो आप समझ गए, प्रिंट मतलब नॉर्मली आप प्रिंटर सेलेक्ट करो और यहाँ पे प्रिंटर जो है प्रिंट करने के लिए जो भी स्लाइड होगी वो कितनी आएगी, ऑल स्लाइड आएगी, सिलेक्शन वाली आएगी, करंट स्लाइड आएगी, या कस्टम रेंज आप देख सकते हैं यहाँ से, मान लो एक से लेके पाँच आप दे सकते हैं, तो एक से लेके पाँच ही स्लाइड यहाँ पे प्रिंट होगी। इसके साथ ही फुल पेज में प्रिंट करना चाहते हैं, नोट्स भी प्रिंट हो, आउटलाइन भी प्रिंट हो, या फिर हैंडआउट्स अभी हमने देखे थे तो हैंडआउट्स क्या करता है, एक से अधिक स्लाइड को एक पेज में प्रिंट करके देता है। हेडर में क्या आना चाहिए, फुटर में क्या आना चाहिए, वो हैंडआउट्स मास्टर में आप सेटिंग कर सकते हो। सेट बनाकर निकालना, पोर्ट्रेट और लैंडस्केप, ये सारी चीज़ें आपने देख चुके हैं। उसके बाद कितनी कॉपी निकालना, उसके बाद आप प्रिंट कर सकते हो। पीडीएफ भी बना सकते हैं, देखिए यहाँ पीडीएफ भी दिया है।
हालांकि पीडीएफ के लिए एक ऑप्शन और है, मैं बताऊंगा अभी। चलिए यहाँ पे शेयर तो कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट में आप जो है यहाँ देखिए क्या क्या काम कर सकते हो कि पीडीएफ बना सकते हैं अपनी स्लाइड का, आप यहाँ से वीडियो भी बना सकते हैं। मान लो अपनी स्लाइड का वीडियो बनाना चाहते हैं, फुल एचडी में बनाना चाहते हैं जैसे भी, तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, क्रिएट वीडियो, आप लोकेशन सेट कर लीजिए। जैसे मान लो मैं डेस्कटॉप पे कर देता हूँ, या डेस्कटॉप पे या डॉक्यूमेंट में कर देता हूँ। ये मैंने करा डॉक्यूमेंट में, देखिए नीचे वीडियो बनना चालू हो चुका है। अब वीडियो बनने के लिए थोड़ा सा टाइम लगता है, ठीक है, तो ये बन जाने दीजिए। यहाँ पे देखोगे तो सेव एस में भी आपको बहुत सारी चीज़ें और मिलती है। ब्राउज़ में जाओगे तो देखिए प्रेजेंटेशन डॉट पी पी टी एक्स में सेव कर सकते हैं, या फिर पी डी एफ में यहाँ पे देखिए थीम है, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे भी लिखा है M P E G four video, तो इसमें भी आप जो है सेव कर सकते हैं। पी एन जी फॉर्मेट में भी सेव कर सकते हैं, जे पी जी, बहुत सारी चीज़ें यहाँ आपको देखने को मिल जाएगी। तो ये आप काम कर सकते हैं यहाँ से। इसके साथ ही बाकी क्लोज़ करना ये बेसिक चीज़ें हैं। चलिए हमारा वीडियो बन गया, हम इसमें जो है देखते हैं कहाँ पे बना है, डॉक्यूमेंट में। डॉक्यूमेंट में जाओगे देखिए फंडामेंटल्स ऑफ कंप्यूटर के नाम से कंप्यूटर, ये देखिए फंडामेंटल्स ऑफ कंप्यूटर के नाम से चवालीस एम बी का एम पी फोर वीडियो बन चुका है। इसको सीधे आपको रन करना है। जैसे आप रन करोगे देखिए ये जो है अब वीडियो फॉर्मेट में चल रहा है। देखिए हमने वीडियो बना दिए इस प्रकार से। आप इसमें साउंड भी डाल सकते हैं। यहाँ पे अगर साउंड डालना है तो आप यहाँ साउंड कैसे डालोगे, सिंपल सी बात है, जो प्रेजेंटेशन है प्रेजेंटेशन में आप यहाँ पे क्या करोगे, साउंड इंसर्ट करोगे। जैसे मान लो यहाँ गए सेप में, और सेप में जाने के बाद नीचे देखिए एक बटन नज़र आ रही है, एक्शन बटन बोलते हैं जिन्हें। तो यहाँ पे आप जो है ये साउंड को ऐसे ला सकते हैं। देखिए एक्शन बटन, और एक्शन बटन में साउंड लाकर आप जो है यहाँ पे देखिए साउंड प्ले कर सकते हो, साउंड अदर साउंड प्ले कर सकते हो या इसी का साउंड। मान लो मैं कोई साउंड लेकर आ जाता हूँ, यहीं पे देखिए बहुत सारे साउंड यहाँ पे, हालांकि यहाँ देखिए ये मैं कोई भी साउंड यहाँ पे प्ले कर सकता हूँ। ये देखिए यहाँ पे ये जो साउंड है हम कस्टम साउंड लाकर, ये हमने साउंड लिया है और साउंड लाकर हम जो है इसको ओके कर देते हैं। ठीक है, यहाँ पे जब भी आप प्ले करोगे तो ये साउंड हमारा जो है आ जाएगा। ठीक है, अब इसके अलावा देखिए एक्शन बटन की सेटिंग भी एक ऑप्शन रहता है। यहाँ पे देखिए आप एक्शन बटन इंसर्ट में इसकी सेटिंग भी आप बाद में कर सकते हो। ठीक है, बाद में कर सकते हो। यहाँ पे जो भी करना है आपको प्ले साउंड सेटिंग करना है, उसके बाद आप देखिए इसको क्लोज़ कर दीजिए और यहाँ पे आप साउंड भी इंसर्ट कर सकते हैं। वीडियो इंसर्ट करना ऑलरेडी हमने देख लिया है, यहाँ से वीडियो दिस डिवाइस से वीडियो ला सकते हैं। चलिए ये तो बात हो गई किसकी, साउंड की। हमने वीडियो भी बनाना देख ली, जितनी भी चीज़ें थी हमने कंप्लीट कर ली है। फिर भी अगर कोई डाउट है आपको, कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। ठीक है।